इस घटना के बारे में आज सुबह पुलिस को जानकारी मिली थी, जिसमें <clears throat> जहानुमा जो होटल समूह है उससे जुड़े हुए एक व्यक्ति जिन्होंने आग्नेयास्त्र का उपयोग करके प्रथम दृष्टया मामला आत्महत्या का प्रतीत होता है, लेकिन पुलिस इस घटना से जुड़े सभी बिंदुओं पर जांच कर रही है। इसमें जो फॉरेंसिक की रिपोर्ट है, आसपास के सीसीटीवी फुटेज हैं, उनके परिजनों के बयान हैं, घटनास्थल के आसपास के जो लोग वहाँ मौजूद थे उन सभी लोगों के बयानों और वहाँ की जो परिस्थितियाँ हैं उसके आधार पर पुलिस अंतिम निष्कर्ष पर पहुंचेगी। पुलिस घटना से जुड़े सभी संभावित बिंदुओं पर जांच कर रही है।
suicide वेपन का जिक्र हो रहा है, राइफल से शूट खुद को किया है पॉइंट ब्लैंक से, इसके बारे में पुलिस ने कुछ बैलिस्टिक जांच के लिए कुछ सैंपल इकट्ठा किए?
इसमें इसमें आग्नेयास्त्र का प्रयोग हुआ है, राइफल का प्रयोग हुआ है और इस इस वो घटनास्थल से मिली है, तो इसमें कोई फ़र्क नहीं है। लेकिन यह है कि उस घटना से जुड़े जो अन्य पहलू हैं जो घटना की तह तक ले जाते हैं, उन बिंदुओं पर पुलिस की जांच चल रही है और उनके बारे में कुछ समय लगने के बाद और साथ ही साथ इस घटना से जुड़े जो बहुत सारे पहलू हैं उनके विस्तार से विवेचना के बाद ही पुलिस अंतिम निष्कर्ष तक पहुंचेगी।
प्राइमा फेसी कुछ निकल के आया है, suicide की वजह क्या है? क्योंकि डिप्रेशन एक बड़ी वजह बताई जा रही है, कोई संपत्ति का विवाद या फिर कोई suicide नोट पुलिस को मौके से बरामद हुआ?
इसमें एक बड़ी वजह स्वास्थ्य संबंधी कारण हो सकता है। कई बार व्यक्ति अवसाद में भी इसे घटना करता है, लेकिन ये पुलिस अभी अंतिम निष्कर्ष पर नहीं पहुंच सकती है क्योंकि घटना से तमाम जो जुड़े पहलू हैं पुलिस उन बिंदुओं पर भी जांच कर रही है और बहरहाल जो भी घटनाक्रम से जुड़े जो पहलू होंगे वो जल्द ही स्पष्ट हो जाएंगे।
अब पीएम की रिपोर्ट आने के बाद स्पष्ट हो पाएगा कि आखिर क्या कारण थे, और परिजनों के बयान भी, क्योंकि पुलिस को जब सूचना मिली कुछ परिजन भी वहां मौजूद थे, कुछ स्पष्ट नहीं हो पाया, परिजनों के बयान के बाद स्पष्ट होगा।
उसमें परिजन भी हैं, परिजनों के बयान भी उसमें महत्वपूर्ण है, उनके साथ के लोगों के जो बयान हैं, खासतौर पे उनके आसपास जो लोग रहते थे जिनसे लगातार उनका रोज़ मिलना था, फातिमा सीसीटीवी के फुटेज भी हैं, घटना के समय कुछ लोग जो आसपास के घरों में कमरों में मौजूद थे, इनसे जुड़ी बहुत सारे तत्कालिक परिस्थितियां और जो भी आसपास का वहाँ पे जानकारियाँ मिल सकती हैं आसपास के लोगों से, उनके बारे में पुलिस तह तक पहुँच रही है और जल्द ही उन सारे बिंदुओं की विवेचना के बाद पुलिस अंतिम निष्कर्ष पर पहुँच जाएगी।
ये थे हरिनारायणचारी मिश्रा, भोपाल कमिश्नर, जो कह रहे हैं पुलिस अभी फिलहाल सभी एंगल पे जांच कर रही है और जांच के बाद ही स्पष्ट हो पाएगा कि आखिर suicide की वजह क्या थी। वीडियो जर्नलिस्ट राजाराम के साथ विवेक पांडे, Vistaar News, भोपाल।